ऑलराइट, तो सबसे पहले आप लोगों ने एक्सरसाइज फाइल को ओपन करनी है, जो कि मैंने प्रीवियस क्लास में आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया था। उम्मीद है आप लोगों ने उसको डाउनलोड किया होगा। इसको कर लेना है ओपन एंड देन यहाँ पे क्लिक कर लेना है एसेट्स पे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग क्या करने जा रहे हैं, हम लोग ये जितने भी कलर्स हैं जो कि हम अपनी ऐप में यूज़ करेंगे उसको हम ऐड करते जाएंगे अपने एसेट्स में। जो भी हमारे ये बटन्स हैं उनको हम ऐड करते जाएंगे अपने एसेट्स में। तो देखते हैं ये कैसे करेंगे। सबसे पहले हमने सिलेक्शन टूल लेना है जिसकी शॉर्ट की है वी। अगर आपको सिलेक्शन टूल के बारे में नहीं पता तो आपको यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर पे एक लिंक शो हो रहा होगा जिससे आप सीख सकते हैं। ऑलराइट, तो सबसे पहले मैं इस कलर पे क्लिक करता हूँ। बेसिकली ये कलर्स क्या है, मैंने एक शेप्स ड्रॉ की थी, ठीक है, और इसके अंदर कलर्स को ऐड किया था। क्योंकि ये हमारी कलर स्कीम है, हम इसी को यूज़ करते हुए अपनी एप्लीकेशन को डिज़ाइन करेंगे। हम लोगों ने क्या करना है, तमाम कलर्स को सिलेक्ट करना है। कैसे सिलेक्ट करेंगे, शिफ्ट की होल्ड करनी है एंड देन सारे के सारे कलर्स को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको शो हो रहा होगा एक प्लस का आइकन जिसकी शॉर्ट की है आल्ट कंट्रोल एंड सी। मैं ट्राई करूँगा कि मैं शॉर्ट की बहुत ही कम यूज़ करूँ, लेकिन अगर मैं कोई भी शॉर्ट की यूज़ करता हूँ तो यहाँ पर आपको एक ब्लैक बॉक्स नज़र आ रहा होगा जिसमें हमारी शॉर्ट की शो होंगी। ऑलराइट, अगेन मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ इन कलर्स को। ऑलराइट, मैंने कलर्स को सिलेक्ट कर लिया है एंड कलर में ऐड कर देता हूँ by using this plus icon. जी हाँ, तो सबसे नीचे जो कलर्स हैं उस पर आप लोग नोट कर रहे होंगे कि दो दफ़ा कोड लिखा हुआ है, कलर कोड। इसका क्या मतलब है ये भी देखते हैं। ये दो जो कलर्स हैं वो मैंने अप्लाई किए हैं ग्रेडियंट्स। आप ग्रेडियंट्स कैसे अप्लाई करते हैं वो भी मैंने प्रीवियस लेक्चर में सिखाया था आप लोगों को कैसे अप्लाई करना है। जी हाँ, ये हमारे दो जो हैं वो ग्रेडियंट्स कलर हैं। ग्रेडियंट्स कैसे अप्लाई करना है उसकी वीडियो भी आपको टॉप राइट कॉर्नर पे शो हो गई, तो आप लोग वहाँ से सीख सकते हैं। ऑलराइट, ये मैं कलर शेप को कर लेता हूँ सिलेक्ट और यहाँ पे जाता हूँ फिल में। यहाँ पे आप लोग देखें solid colour, linear gradients and radial gradients. तो ऐसे करके मैंने इस पे अप्लाई किया ग्रेडियंट्स। ऑलराइट, एंड नेक्स्ट हम लोग ऐड कर लेते हैं अपने बटन्स, ठीक है। इसको ऐड कर लेते हैं अपने कंपोनेंट्स में। ये हमारा फुल साइज़ बटन है एंड ये हमारा स्मॉल बटन है। ऑलराइट, हम लोगों ने बटन भी ऐड कर लिए एंड कलर्स भी ऐड कर लिए एंड आइकन्स भी ऐड कर लेते हैं।
ऑलराइट, यहाँ पर ऐड करने का मकसद क्या है बेसिकली वो देख लेते हैं। ये रहा मेरा बटन, ठीक है। बटन्स को मैं लेट्स सपोज यहाँ से कर लेता हूँ कलर्स को एडिट, ठीक है। तो ये देखें जैसे ही मैं कोई भी चेंजेस अप्लाई करूँगा इस कलर में तो जहाँ जहाँ पे भी ये कलर्स यूज़ हुआ हुआ है वहाँ से चेंजेस ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएंगे। तो देखें कितनी आसानी से हम लोग जो है कलर्स को बाद में मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर एसेट्स में ऐड करने का बेसिकली मकसद हमारा ये है। इसको मैं कर देता हूँ अंडू। ऑलराइट, बाकी चीज़ें साथ के साथ देखते जाएंगे, कवर करते जाएंगे। हम लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले ये आर्ट बोर्ड जो इसका नाम डमी किट है इसको करने ना डुप्लीकेट, ऑल्ट की होल्ड करनी है एंड देन इसको ड्रैग कर लेना है, ठीक है। इसको मैं रीनेम कर देता हूँ वन एंड, uh, इसको कर लेता हूँ डुप्लीकेट। ओके, आर्ट बोर्ड को मैंने कर लिया है डुप्लीकेट एंड मैं यहाँ पे ये जो इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि मैंने आपको समझाने के लिए डिफरेंट कलर यूज़ किए थे, मैं इसको कर देता हूँ डिलीट एंड इसको एक और डुप्लीकेट कर लेते हैं, ठीक है। ऑलराइट, सबसे पहले वाले आर्ट बोर्ड को अभी ऐसे ही लीव कर दें, इसको भी हम देखते हैं। फ़िलहाल ये जो मैंने गाइडलाइन है इसको कर देता हूँ ऑफ, ठीक है। अगेन अगर आप लोगों को गाइडलाइन नहीं यूज़ करनी आती या रूलर्स को यूज़ नहीं करना आता तो उसका लिंक भी टॉप राइट कॉर्नर पे आप लोगों को शो होगा, तो वहाँ से आप सीख सकते हैं। ऑलराइट, मैं यहाँ से सब चीज़ें कर देता हूँ डिलीट, सबसे ऊपर वाले सिग्नल्स या नेविगेशन सब चीज़ें डिलीट, क्योंकि हम लोग सबसे पहले डिज़ाइन करने वाले हैं splash screen एंड उसके बाद हम लोग डिज़ाइन करेंगे Onboard Screens। Splash screen क्या होती है? Splash screen बेसिकली एक loading screen होती है। जो भी ऐप हम इंस्टॉल करते हैं या रन करते हैं तो वेरी फर्स्ट टाइम जो स्क्रीन शो हो रही होती है वो हमारी splash screen करवाती है, जो कि हमारे ब्रांड को रिप्रेजेंट कर रही होती है, और loading screen. Alright, splash screen हम लोग करते हैं सिंपल से डिज़ाइन। मैं यहाँ पे इसको कर लेता हूँ सिलेक्ट। अगेन ये हमारा लोगो है, मैं इसको ऐड कर देता हूँ एज अ कंपोनेंट्स में, ठीक है, ताकि हम मज़ीद कभी भी लोगो में चेंजेस करें तो सब जगह पे अप्लाई हो जाए। बिकॉज यही फीचर है, यही एडवांसमेंट है adobe xd, क्योंकि ये स्पेशल ux ui purpose के लिए यूज़ होता है एंड इसमें बहुत से कमाल कमाल के फीचर्स हैं। हम लोग ट्राई करेंगे कि उनको भी साथ के साथ कवर करते जाएं। और यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया है लोगो, ये हमारी सिंपल सी हो गई splash screen. ऑलराइट, तो यहाँ पे हमने अपनी splash screen को कंप्लीट किया है। एक बहुत ही सिंपल सी और फ्लैट सी है।
नेक्स्ट हम लोग जो डिज़ाइन करने जा रहे हैं वो है हमारी Onboard Screen, ठीक है। ऑलराइट, तो उसके लिए हम जो है इस आर्टबोर्ड को यूज़ करते हैं, ठीक है, बिकॉज अब से हमारी एप्लीकेशन स्टार्ट में है। Splash screen पे मैंने खुद ही ये सिग्नल्स और ये सारी चीज़ें रिमूव की थी। ऑलराइट, तो नेक्स्ट देखते हैं इसको Onboard Screen को। सबसे पहली वाली जो स्क्रीन है उस पर हम लोग यहाँ पे कुछ इलस्ट्रेशन ऐड करते हैं। इसको एक दफ़ा अगेन डुप्लीकेट कर लें, इसको बाद में हम यूज़ करेंगे। ऑलराइट, इस पे हम ये नेविगेशंस और ये टॉप जो टेक्स्ट है उसको कर देते हैं डिलीट, ठीक है। ऑलराइट, तो नेक्स्ट हम इस पे कुछ टेक्स्ट ऐड करेंगे एंड इलस्ट्रेशन और बटन ऐड करेंगे। उसके लिए क्या करना होगा, इसको भी मैं कर देता हूँ डिलीट। ऑलराइट, सबसे पहले मैं इस पर ऐड कर देता हूँ टेक्स्ट। टेक्स्ट कैसे ऐड करना है, टेक्स्ट को एज अ एसेट ऐड कर लेते हैं, ठीक है। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, हेडलाइन ऐड कर देता हूँ कंपोनेंट में, ठीक है। इसको कर देता हूँ हेडलाइन, ये हमारा टाइटल, इसको भी ऐड कर लेते हैं। ये हमारा सब हेडर, इसको भी ऐड कर लेते हैं। इसके बाद है हमारे पास लार्ज बॉडी। टेक्स्ट को एज अ कंपोनेंट्स ऐड करने का क्या पर्पस है, अगेन हम जब इसका फॉन्ट वेट या फॉन्ट स्टाइल चेंज करेंगे तो देन हम ये आसानी से चेंज कर सकते हैं और वो थ्रू आउट द ऐप हमारा अप्लाई हो जाएगा। ये रही हमारी small body, body and large body, large body, body and small body. Alright, text को कर लिया है हम लोगों ने ऐड। यहाँ पर हमारा रह गया बटन का टेक्स्ट, बटन, ओके। ऑलराइट, यहाँ पे मैं ऐड करने लगा हूँ टेक्स्ट को। सबसे पहले मैं ऐड करूँगा सब हेडर एंड देन बॉडी, दोनों मैंने कर ली टेक्स्ट ऐड। इनको कर देता हूँ मैं टेक्स्ट की alignment centre. Alright, and again कर लेता हूँ टेक्स्ट को अलाइन। जी, ये रहा हमारा टेक्स्ट और ये रही हमारी हेडिंग। हेडिंग को हम कर देते हैं चेंज, यहाँ पे लिखते हैं send free messages, send free messages and body में हम लोग आ, कोई भी डमी टेक्स्ट ऐड कर देते हैं। फर्स्ट में मैंने आपको बताया था कि लॉरम इप्सम जो कि as a dummy text use होता है, मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ पे फिल, ओके।
मैं इसको करता हूँ डबल क्लिक एंड देन इसको कर देता हूँ रिसाइज, इसकी प्लेस होल्डर को डिफाइन कर देता हूँ एंड कर देता हूँ पेस्ट। ओके, ये हमारा लॉरम इप्सम टेक्स्ट हो गया पेस्ट। तो देखा आपने कितनी जल्दी हमें ये टाइप भी नहीं करना पड़ा और हम कितनी आसानी से अपना काम को कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे आ, कुछ इलस्ट्रेशन ऐड करते हैं। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आप लोग यहाँ पे एक वेब है जिसका नाम है फ्लैट आइकन्स, इसको कर लें ऑन। यहाँ पे आपको फ्री और प्रीमियम आइकन्स मिल सकते हैं जो कि आप अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम लोगों ने एक इंस्टॉल किया था प्लगइन जिसका नाम है अनड्रॉ। यहाँ पर मैं इसको कर लेता हूँ ऑन एंड देन मैं यहाँ पे फाइंड कर लेता हूँ मैसेजेस, मैसेज। ऑलराइट, ये सर्च कर रहा है। यहाँ पर से इलस्ट्रेशन शो हो रही है। मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, सबसे फर्स्ट वाली मुझे अच्छी लगी, मैं कर देता हूँ क्लिक एंड ये हमें बता रहा है कि press command control plus V और right click and paste, done. मैं यहाँ पे कर देता हूँ कंट्रोल वी, हमारी ये इलस्ट्रेशन जो कि कॉपी हो चुकी थी यहाँ पे हो गई है पेस्ट। ये हो गया पेस्ट। एंड uh, इसके अंदर जैसे कि आप लोगों को यहाँ पे कलर्स नज़र आ रहे होंगे, ठीक है। मैं इसको कर देता हूँ हमारे ब्रांड कलर पे रिप्लेस। क्या करना होगा, सिंपल जाना है एंड यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। ये ऑलराइट, यहाँ से मैं इसके बैक शेप को कर देता हूँ डिलीट, जो कि ग्रे कलर में नज़र आ रही है मुझे। ऑलराइट, ये हमारी इलस्ट्रेशन ऐड हो चुकी है। ऑलराइट, यहाँ पे मैं अपना आर्ट बोर्ड को कलर कर देता हूँ प्योर वाइट कलर में। ऑलराइट, हमने इलस्ट्रेशन को कर लिया ऐड। यहाँ पे मैं स्लाइडर ऐड करता हूँ। स्लाइडर इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सर्कल शेप ड्रॉ करनी पड़ेगी एंड इसको कर देता हूँ कलर अप्लाई, बॉर्डर इसका फिनिश। ऑलराइट, मैंने यहाँ पे कर लिया एक स्लाइडर का आइकन्स ऐड जो कि एक सर्कल शेप है। मैं इसको करता हूँ रिपीट ग्रिड। रिपीट ग्रिड बहुत ही कमाल का फीचर है adobe xd में, जो कि मैंने प्रीवियस कोर्स में भी समझाया था। उसका लिंक आपको टॉप राइट में अवेलेबल है, तो आप वहाँ से सीख सकते हैं। मैं यहाँ पे कर देता हूँ रिपीट ग्रिड को ऑन। यहाँ पर देखिए अगर मैं जूम करूँ तो देखें यहाँ पे आपको ग्रीन कलर के डॉटेड बॉर्डर शो हो गए। मैं इसको कर देता हूँ ड्रैग। मुझे कितने स्लाइडर चाहिए, तीन, और मैं इस पे से स्पेस भी कम या ज़्यादा कर सकता हूँ। ऑलराइट, ये हमारा होगा स्लाइडर कंप्लीट। इसको मैं कर देता हूँ अलाइन। ऑलराइट, स्लाइडर कर लिया ऐड। मैं इसको कर देता हूँ अनग्रुप, जिसकी शॉर्ट की है कंट्रोल शिफ्ट जी, ठीक है। ये हमारा ग्रुप में चेंज हो गया। लास्ट दो वाली को मैं कर लेता हूँ सिलेक्ट और इसको कर देता हूँ ग्रे। इट्स मीन कि मैं जो है इस टाइम अपनी फर्स्ट वाले स्लाइडर पर हूँ। फर्स्ट स्लाइडर हमारा एक्टिव है एंड सेकंड और थर्ड हमारा नॉन एक्टिव है। ये हमारा हो गया। नेक्स्ट हम यहाँ पे ऐड करने लगे हैं बटन। बटन का क्या पर्पस है, लाइक सपोज के यूज़र स्वाइप भी कर सकता है और बटन पे भी क्लिक कर सकता है। जैसे यूज़र स्वाइप करेगा वो नेक्स्ट स्क्रीन पे चला जाएगा जो कि Onboard Screen होगी। वहाँ पर अगेन हम कुछ टेक्स्ट और इलस्ट्रेशन डिस्प्ले करेंगे एंड इसी तरह थर्ड पे, और यहाँ पे हम कोई भी बटन शो कर सकते हैं जो कि स्किप का होगा, यानी कि जैसे यूज़र इस पर क्लिक करेगा डायरेक्टली वो इस Onboarding Screen को स्किप करके लॉगिन स्क्रीन पे चला जाएगा। लार्ज बटन को कर देना है ड्रैग एंड यहाँ पे कर देना है पेस्ट और इसको कर देना है अलाइन। टेक्स्ट को रिप्लेस कैसे करेंगे, हम इस पर डबल क्लिक करेंगे, ठीक है, टेक्स्ट के ऊपर ये देखें, और इसको ऐड कर देता हूँ स्किप, स्किप नाउ। मज़ीद इसको अलाइन चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो कितना हमें फ़ायदा हुआ, हमने कितनी जल्दी से हमें ये किट को जब तैयार की, अपने एसेट्स को, कंपोनेंट्स को जब रेडी किया, तो हम उसको बाद में कितनी जल्दी से यूज़ कर सकते हैं। ऑलराइट, मैंने एक डिज़ाइन कर ली है एंड मैं नेक्स्ट इसी फॉलो फॉर्मेट को फॉलो करते हुए दूसरी दो Onboard Screen को तैयार करूँगा। कर देना है सिलेक्ट एंड कर देना है डुप्लीकेट। हम्म, मैं इसको कर देता हूँ कलर चेंज, सेलेक्ट करना है और शॉर्ट की है आई, आई ड्रॉपर टूल, और इसको ये सिलेक्ट कर देना है। इसको कलर दे देना है ये बटन्स वाला, same for this one and first वाले पे भी ग्रे। बटन्स हमारे रेडी एंड, uh, यहाँ पे हम टेक्स्ट चेंज कर देते हैं और इलस्ट्रेशन को भी डिफरेंट अप्लाई कर देते हैं। ऑलराइट, तो ये हमारी कंप्लीट हुई splash screen plus on board screen. मैं यहाँ से रूलर को कर देता हूँ डिसेबल, मीन्स के हाइड कर देता हूँ एंड एक नज़र इसको देखते हैं, कोई मिस्टेक तो नहीं। यहाँ पर हमारे splash screen है एंड देन हमारी Onboard Screen. ऑलराइट, नेक्स्ट मैं देखता हूँ, लेट्स सपोज कि मैंने बटन्स को अपने कंपोनेंट्स में ऐड किया हुआ है, मैं इसमें कोई भी चेंजेस कर सकता हूँ। यहाँ पर आप लोग देखें बटन्स इसके साथ डायमंड शो हो रहा है, मैं यहाँ पे कर देता हूँ क्लिक एंड देखता हूँ एडिट मेन कंपोनेंट्स। हमारा मेन कंपोनेंट्स पड़ा है यहाँ पर और मैं इस पर कर देता हूँ कोई भी चेंजेस अप्लाई, लाइक मैं कलर चेंज कर देता हूँ तो देखें यहाँ पे सब पे अप्लाई हो चुका है, ठीक है। बटन मुझे नहीं चाहिए।
तो ये थी हमारी आज की क्लास जिसमें हम लोगों ने कुछ स्क्रीन्स को डिज़ाइन किया। नेक्स्ट हम लोग जो स्टार्ट करेंगे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को, जिसमें हम एक यूज़र को रजिस्टर करवाएंगे बाय यूजिंग मोबाइल नंबर। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में। कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। मिलते हैं अगली क्लास में इंशाल्लाह। All the best.